Welcome to study 24 Udaipur. इस वीडियो लेक्चर में हम Economics के 20 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को सोल्व करने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है, गिनी गुणांक का मान एक प्रदर्शित करता है। ठीक है, गिनी गुणांक का मान अगर एक के बराबर है तो वो क्या प्रदर्शित करेगा? देखिए, गिनी गुणांक का जो मान होता है वो जीरो से लेके एक के बीच में होता है, और जीरो के बीच जीरो अगर आया है मान तो इसका मतलब क्या हो गया, आय में एक तरह से पूर्ण रूप से समानता है। लेकिन जैसे जैसे जो गिनी गुणांक का मान है वो एक के पास आएगा, आय की समानता क्या होगी, उतनी ही बढ़ती जाएगी, इनइक्वलिटी जो है वो बढ़ती जाती है। और जब गिनी गुणांक का मान अगर एक होता है वो क्या प्रदर्शित करता है कि जो आय है उसमें पूर्ण रूप से असमानता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें इन ऑप्शंस में से हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाना चाहिए, ऑप्शन बी। ठीक है, कि जो गिनी गुणांक का मान अगर एक के बराबर है तो वो क्या प्रदर्शित करेगा कि जो आय की असमानता है वो अधिकतम है। ठीक है, अधिकतम कितनी हो सकती है, एक के बराबर हो सकती है, या हम कह सकते हैं कि जीरो प्रतिशत समानता है एक तरह से। ठीक है, सभी हम कह सकते हैं। दूसरा प्रश्न देखिए, लोरेंज वक्र प्रदर्शित करता है। ठीक है, लोरेंज वक्र जो है वो क्या प्रदर्शित करता है, इनमें से चार ऑप्शंस में देखें हम। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन नहीं हो सकता है, दूसरा जीडीपी में परिवर्तन ये भी नहीं हो सकता है, और फिर जो निर्धनों की आय का घटता फलन है ये भी नहीं हो सकता है। 45 डिग्री रेखा के सापेक्ष आय का वितरण। ठीक है, जब देखिए हम लोरेंज वक्र बनाते हैं तो जो अलग अलग समूह के वितरण हैं उसके लिए हम क्या करते हैं, ये हमारी जो 45 डिग्री की रेखा है जिसको हम समान वितरण रेखा कहते हैं, इसके आधार पर हम क्या करते हैं, तुलना करते हैं। मतलब जिस समूह का जो लोरेंज वक्र है इस समान वितरण रेखा 45 डिग्री रेखा से जितना दूर होगा उसमें असमानता उतनी क्या होती है, अधिक होती है। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर है क्या होगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए, गैर कार्यशील जनसंख्या का कार्यशील जनसंख्या से अनुपात, नॉन वर्किंग पॉपुलेशन जो है उसका वर्किंग एज पॉपुलेशन है। ठीक है, नॉन वर्किंग पॉपुलेशन कौन सी होती है, जो 15 साल से नीची आयु के बच्चे आ जाते हैं जैसे उसमें, और 64 ईयर से जो बड़े हैं वो नॉन वर्किंग है। और जो वर्किंग एज पॉपुलेशन है वो 15 से लेके 64 तक की जो एज वाला आते हैं। तो इन दोनों का जो अनुपात है उसको एक तरह से क्या कहा जा सकता है, डिपेंडेंसी रेशियो, निर्भरता अनुपात हम कह सकते हैं।
अगला है स्टेशनरी पॉपुलेशन, स्थिर जनसंख्या होती है जब जनसंख्या में जो वृद्धि है, ठीक है। स्टेशनरी पॉपुलेशन में क्या होगा, जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो कितनी होनी चाहिए, एक तरह से जीरो होनी चाहिए। Correct answer option C. Next है जनसंख्या के सिद्धांत पर एक निबंध, ठीक है, बुक का नाम है the essay on the principle of population. ये जो बुक है वो किसने दी थी, माल्थस ने। और माल्थस का एक पॉपुलेशन थ्योरी आया था, जनसंख्या सिद्धांत, जो बहुत प्रसिद्ध हुआ था, और जिसमें उन्होंने क्या बताया था कि किसी भी देश में जो जनसंख्या है वो ज्यामितीय दर से बढ़ती है, ज्योमेट्रिकल रेट से, और जो खाद्यान्न होते हैं वो एक तरह से क्या होते हैं, अंक गणितीय दर से बढ़ते हैं। ज्यामिति का मतलब क्या हो गया, टू फोर एट ऐसे डबल होते जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, माल्थस के सिद्धांत के अनुसार जनसंख्या, ठीक है, अभी बताया था कि माल्थस का जो जनसंख्या सिद्धांत है वो क्या बताता है कि जो जनसंख्या है वो ज्यामितीय दर से बढ़ती है, ज्योमेट्रिकल रेट से, ठीक है। ज्यामिति का मतलब हो गया यहाँ पे, ज्योमेट्रिकल का मतलब एक तरह से हम कह सकते हैं कि जैसे one two four eight sixteen thirty two, और प्रत्येक 25 वर्षों में राष्ट्र की जो जनसंख्या है वो दुगुनी हो जाती है, ऐसा माल्थस ने कहा था। और इसकी तुलना में जो खाद्यान्न आपूर्ति होती है वो अंकगणितीय दर से बढ़ती है, ठीक है। अंकगणितीय मतलब वन टू थ्री फोर फाइव। अब देखिए जनसंख्या तो क्या हो रही है, ज्यामितीय दर से बढ़ रही है और 25 वर्षों में दुगुनी हो जाएगी, जबकि इस जनसंख्या के लिए एक तरह से खाद्यान्न आपूर्ति जो होती है वो थोड़ी धीमी गति से बढ़ रही है। तो ये माल्थस का जनसंख्या सिद्धांत था। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, गेहूं एवं चावल में उच्च उत्पादकता किस्मों का जो विकास हुआ है उसको एक तरह से क्या कहा जाता है, development of high yielding variety of wheat and rice. तो ये एक तरह से हरित क्रांति है, ठीक है, जो 1966 से 67 में प्रारंभ हुई थी। अगला देखिए, कुल प्रजनन दर होती है टीएफआर, ठीक है। कुल प्रजनन दर का मतलब होता है कि महिला अपने प्रजनन काल में औसत रूप से कितने बच्चों को, एक तरह बच्चों को जो पैदा होने वाले बच्चों की संख्या है उनकी औसत संख्या कितनी है एक तरह से। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अपने प्रजनन काल में एक महिला से पैदा होने वाले बच्चों की औसत संख्या को क्या कहा जाता है, टीएफआर कहा जाता है, कुल प्रजनन दर कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, उत्पादन फलन दर्शाता है, बिल्कुल सिंपल सा है, उत्पादन फलन उत्पादन की मात्रा और उत्पादन के साधनों के बीच में संबंध को दर्शाता है, इनपुट और आउटपुट के बीच में रिलेशन को बताता है, ऑप्शन बी।
नेक्स्ट देखिए, छिपी हुई बेरोजगारी का आशय है। छिपी हुई बेरोजगारी मुख्य रूप से जो एग्रीकल्चर सेक्टर है, कृषि क्षेत्र में पाई जाती हैं और जो अतिरिक्त श्रमिक है, वहां पे श्रमिकों की संख्या ज्यादा होती है, अगर उस अतिरिक्त श्रमिक को कृषि क्षेत्र से हटा दिया जाए तब भी क्या होता है, जो कुल उत्पादन है उसके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। या हम कह सकते हैं कि जो श्रम की सीमांत आगम उत्पादकता है वो एक तरह से क्या होती है, शून्य होती है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए, छिपी हुई बेरोजगारी में क्या होता है, श्रम की सीमांत आगम उत्पादकता, मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्टिविटी जो होती है लेबर की, वो क्या होती है, जीरो के इक्वल होती है। अगला है, कीन्स के अनुसार बेरोजगारी को दूर किया जा सकता है। ठीक है, कीन्स का जो सिद्धांत आया था, बुक पब्लिश हुई थी उनकी 1936 में, तो विश्वव्यापी जो मंदी आई थी 1929 से 33 के टाइम पीरियड में, तो उन्होंने क्या बताया कि जो मंदी है, बेरोजगारी है, उसको दूर करने के लिए एक तरह से क्या करना चाहिए, अर्थव्यवस्था में सरकार को हस्तक्षेप करना चाहिए। मतलब सरकार को क्या करना चाहिए, अपना जो एक्सपेंडिचर है उसको एक तरह से बढ़ाना चाहिए, इंक्रीज गवर्नमेंट स्पेंडिंग। ठीक है, सरकार का जो व्यय है, सार्वजनिक व्यय है, उसमें वृद्धि करके बेरोजगारी की जो समस्या है, बेरोजगारी को दूर किया जा सकता है। नेक्स्ट देखिए, उच्च कुशल लोगों का विकासशील देशों से पलायन क्या कहलाता है? इसको हम एक तरह से कह सकते हैं कि जो मानवीय पूंजी है उसमें एक तरह से कमी हुई है। ठीक है, इसको आप देख लीजिएगा एक बार। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन समाजवादी अर्थव्यवस्था थी? तो समाजवादी अर्थव्यवस्था की अगर हम बात करें तो एक तो ये जो सोवियत रूस है और एक है चाइना। ठीक है, इन दोनों जगह थी। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, जोसेफ शुम्पीटर अर्थशास्त्री थे जिन्होंने उद्यमी को संबंधित किया था। तो यहाँ पे अगर हम आंसर देखें आपका तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इनोवेशन, नव प्रवर्तन। मतलब उन्होंने क्या बताया कि जो उद्यमी है वो क्या करता है, नव प्रवर्तन अपनाता है और नव प्रवर्तन इनोवेशन से क्या होता है, उसको लाभ की प्राप्ति होती है। नेक्स्ट है, वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकताओं को पूरा करते हुए भावी पीढ़ी की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए की गई प्रगति। ठीक है, बिल्कुल सिंपल सा है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सतत विकास, इसको या धारणीय विकास हम कह सकते हैं।
अगला है, बहुत से पर्यावरण संसाधन सार्वजनिक वस्तुएं होती हैं जो विशेषता है, ठीक है। सार्वजनिक वस्तुओं की क्या विशेषताएं होती हैं? एक तो ये उपभोग में क्या होते हैं, गैर प्रतिस्पर्धी और गैर अपवर्जन होते हैं, मतलब इनके प्रयोग से किसी व्यक्ति को रोका नहीं जा सकता है और इनसे मिलने वाले जो लाभ होते हैं वो सभी व्यक्तियों के लिए एक जैसे होते हैं, समान होते हैं, और जो व्यक्ति कीमत नहीं चुकाता है वो भी इनका प्रयोग कर सकता है। तो यहाँ पे नॉन राइवल और नॉन एक्सक्लूजन दोनों जो गुण होते हैं वो पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, मौद्रिक नीति प्रभावित करती हैं reserve, unemployment, money supply, interest rate, taxes and exchange rate और स्टॉक प्राइस, मिनिमम वेज। तो मौद्रिक नीति का जो संबंध है यहाँ पे हो जाएगा मुद्रा की आपूर्ति से, मुद्रा की आपूर्ति को कम ज्यादा करके, जिससे ब्याज की दर भी क्या होगी, प्रभावित होगी। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। अगला है, भारतीय रिजर्व बैंक एवं फेडरल रिजर्व हैं, ठीक है, इनको हम कह सकते हैं ये सेंट्रल बैंक है, केंद्रीय बैंक है। भारतीय रिजर्व बैंक जो है वो भारत का केंद्रीय बैंक है और फेडरल रिजर्व जो है वो अमेरिका का सेंट्रल बैंक है, वहां का केंद्रीय बैंक है। नेक्स्ट देखिए, वे कर का आय का अधिक अनुपात भुगतान, कर प्रणाली में जिन व्यक्तियों की आय ऊंची होती है वे कर का आय का अधिक प्रतिशत भुगतान करेंगे, यह आय कर प्रणाली होती है। मतलब जिन व्यक्तियों की आय का स्तर ऊंचा है उनसे अधिक मात्रा में कर लिया जाएगा। तो इस प्रकार का जो टैक्स सिस्टम है, कर प्रणाली है, टैक्स स्ट्रक्चर, उसको हम कह सकते हैं प्रगतिशील कर, ठीक है। और इसका प्रमुख उद्देश्य क्या होता है, अर्थव्यवस्था में आय और संपत्ति की जो असमानता है, विषमता है, उसको एक तरह से कम करना। फिर देखिए नेक्स्ट हमारा आज का जो लास्ट क्वेश्चन है, When the financial system lacks the capability of making judgments about investment opportunity due to asymmetric information, ठीक है, जो एसिमेट्रिक इंफॉर्मेशन होती हैं, असमित सूचना जो होती हैं, उनके द्वारा क्या होता है, जो फाइनेंशियल सिस्टम है, वित्तीय प्रणाली होती हैं, उसमें एक तरह से जो जजमेंट होते हैं इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी के बारे में, निवेश अवसर के बारे में जो जजमेंट होते हैं वो एक तरह से पूरे नहीं हो पाते हैं, क्योंकि सूचना एक तरह से क्या होती है, पूरी तरीके से उपलब्ध नहीं होती हैं। तो leading to potentially bad credit risk, ठीक है, जिससे क्या होता है अर्थव्यवस्था में जो बैड क्रेडिट रिस्क होती है, जोखिम होता है, वो एक तरह से क्या होता है, बढ़ जाता है। तो ये जो है वो सब्जेक्ट एक तरह से हम कह सकते हैं ये किससे रिलेटेड आपका एडवर्स सिलेक्शन होना चाहिए, ठीक है, ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में और MCQs को हम सोल्व करेंगे।